बीजेपी कहती है दोस्तों कि उन्हें राहुल गांधी के नेतृत्व वाली भारत जोड़ो यात्रा से कोई खासा फ़र्क नहीं पड़ता। ये बीजेपी का बार बार बयान सामने आता है। अगर निकाल रहे हैं तो निकालने दो, क्या फ़ायदा हो जाएगा? राहुल गांधी को कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, ना ही कांग्रेस को फ़ायदा होने वाला है। लेकिन फिर सवाल ये खड़ा होता है कि जब फ़र्क ही नहीं पड़ता है तो फिर यूपी में एंट्री करने के बाद जिस तरह से राहुल गांधी को लगातार समर्थन मिल रहा है, उस पर योगी आदित्यनाथ जी का विरोध भरा बयान क्यों सामने आया दोस्तों? सही सुन रहे हैं आप। योगी आदित्यनाथ जी ने विरोध भरा बयान दिया है इस पूरे मामले पर और क्या बयान दिया है, साथ ही यूपी के डिप्टी सीएम ब्रिजेश पाठक ने क्या कहा है वो भी मैं आपको इस खबर में बताऊँगी। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. दोस्तों, योगी आदित्यनाथ ने राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा पर सवाल खड़े किए हैं। न सिर्फ भारत जोड़ो यात्रा बल्कि राहुल गांधी पर भी सवाल खड़े किए हैं। उनके पुराने बयानों पर सवाल खड़े किए हैं। सवाल खड़े करते हुए क्या कहा है उनका बयान आपको दिखा देते हैं। स्क्रीन पर देखिए, इस वक्त आपको सत्य हिंदी की खबर दिखा रही हूँ दोस्तों। इस खबर के मुताबिक योगी आदित्यनाथ जी मुंबई के दौरे पर पहुंचे हुए थे और मुंबई दौरे के दौरान जब मीडिया ने उनसे राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा पर सवाल किया, क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा इस वक्त यूपी में है तो इसी को लेकर सवाल किया गया, तो उनका देखिए क्या कहना था। उनका कहना था कि सवाल इस बात का है कि उनके इरादे क्या हैं। राहुल गांधी के लिए वो बोल रहे हैं, वो बोलते हैं कि उनके इरादे क्या हैं। अगर आप जोड़ने की बात करते हैं तो ये आपके काम और आपके बयानों में भी दिखना चाहिए। बीजेपी के लिए जैसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी कहते हैं कि राष्ट्र पहले है, हम देश को पार्टी से ऊपर रखते हैं। अगर आप तवांग सहित कुछ और मामलों में उनके द्वारा दिए गए बयानों को देखेंगे तो ऐसा लगता है कि ये बयान देश को जोड़ने वाले नहीं थे, बल्कि विभाजन को बढ़ावा देने वाले और दुश्मनों को उत्साहित करने वाले थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमें ऐसा करने से बचना चाहिए। तो योगी आदित्यनाथ जी राहुल गांधी के ऊपर सवाल खड़े कर रहे हैं, भारत जोड़ो यात्रा के ऊपर सवाल खड़े कर रहे हैं दोस्तों। कैसे वक्त में जब भारत जोड़ो यात्रा यूपी गई हुई है। वैसे तो भारत जोड़ो यात्रा जब से यूपी में एंटर हुई है तभी से ही बीजेपी नेताओं ने इस तरीके से दिखाना शुरू किया है दोस्तों, जैसे आ, उनको ऐसा लगता ही नहीं है कि इस यात्रा का कोई प्रभाव है या फिर इस यात्रा में लोग शामिल हो रहे हैं। बीजेपी ऐसा समझती ही नहीं है। लेकिन अगर नहीं समझती तो फिर खुद सूबे के मुख्यमंत्री जी इस तरीके का बयान क्यों देते हैं कि आप विभाजन की रणनीति अपना रहे हैं। राहुल गांधी विभाजन, राहुल गांधी के बयानों में विभाजन दिखता है। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि अगर योगी आदित्यनाथ जी इस पर विरोध जता रहे हैं या योगी आदित्यनाथ जी इस यात्रा पर सवाल खड़े कर रहे हैं, तो फिर सवाल ये है कि अयोध्या जहाँ का मुद्दा लेकर बीजेपी 2024 का चुनाव जीतना चाहती है, यानी 2024 में राम मंदिर का मुद्दा लेकर बीजेपी चुनाव जीतना चाहती है, उसी अयोध्या के तमाम संतों महंतों ने राहुल गांधी को आशीर्वाद दिया है, साथ ही भारत जोड़ो यात्रा का समर्थन भी किया है। कई लोग ये जाहिर करते हुए नजर आए कि बीमारी के चलते इस यात्रा में तो शामिल नहीं हो पाएंगे, लेकिन राहुल गांधी जो कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। जबकि बीजेपी के जो नेता हैं, जो हिंदुत्व को बढ़ावा देते हैं, जो राम मंदिर के मुद्दे पर दोस्तों 2024 का चुनाव लड़ने वाले हैं, वही बीजेपी इस यात्रा का विरोध कर रही है। इसलिए थोड़ा जो ये विरोध है ना योगी आदित्यनाथ जी का, ये थोड़ा सा अटपटा लगा दोस्तों। अब आपको बताना चाहेंगे कि यूपी के डिप्टी सीएम ब्रिजेश पाठक ने क्या कहा है दोस्तों। देखिए, ब्रिजेश पाठक, उप मुख्यमंत्री ब्रिजेश पाठक साहब ने कहा है कि जो लोग देश और समाज के विभाजन के लिए जिम्मेदार हैं, ऐसे लोग भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं। जो लोग जातिवाद, भाई जात, भाई भतीजावाद, संप्रदायवाद, आतंकवाद और नक्सलवाद का समर्थन करते हैं, ये लोग भारत जोड़ो यात्रा लेकर चल रहे हैं। भारत जोड़ो यात्रा ने यूपी में सरेंडर कर दिया है। ऐसा किसका कहना है? ऐसा कहना है दोस्तों साफ तौर पर ब्रिजेश पाठक जी का, जो कि कह रहे हैं कि यूपी में राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा ने सरेंडर कर दिया है। लेकिन अगर सरेंडर कर दिया होता तो ब्रिजेश पाठक जी से सवाल करना चाहेंगे कि फिर राहुल गांधी के टी शर्ट पर रिसर्च क्यों करवा रहे हैं आप? जी हाँ दोस्तों, सुनने में थोड़ा सा अटपटा लगता है, लेकिन यह सच है कि यूपी में भारत जोड़ो यात्रा के प्रवेश करने के बाद से ही इतनी खलबली मच गई है कि यूपी सरकार में उप मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री ब्रिजेश पाठक जी ने बाकायदा एबीपी न्यूज़ को दिए इंटरव्यू में ये बात कही कि हम तो ये सोच रहे हैं कि इतनी ठंड में हम जैकेट पहनकर, स्वेटर पहनकर बैठे हैं, लेकिन आखिर ऐसा क्या खाते हैं राहुल गांधी, ऐसी कौन सी ऊर्जा है उनके अंदर, ऐसी कौन सी प्रतिरोधक क्षमता है उनके अंदर जिसकी वजह से वो एक टी शर्ट में पूरी यात्रा कर रहे हैं। तो इस बात पर हम रिसर्च करवा रहे हैं। ये बयान थोड़ा सा हास्यास्पद है दोस्तों, इसीलिए आपके लिए वीडियो क्लिप निकाल कर रखा हुआ है, बाकायदा वीडियो दिखा देते हैं। फिर आप बताइए कि ब्रिजेश पाठक जो कि ये कह रहे हैं कि यूपी में यात्रा ने सरेंडर किया है, वो सच है या, या फिर नहीं है दोस्तों। ये वीडियो आपको दिखा देते हैं, वीडियो देखिए आप।
अब इस पर तो रिसर्च हो रहा है, अखबारों में बड़े बड़ी बड़ी खबरें आ रही हैं कि इतनी ठंड में जब चार डिग्री तीन डिग्री टेम्परेचर है, ये कोई व्यक्ति टी शर्ट में घूम रहा है तो प्रतिरोधक क्षमता कहाँ से मिली है, इस पर रिसर्च हो रहा है। हमने अपने चिकित्सकों से, जो चिकित्सा विज्ञान के माहिर लोगों से हमने पूछा है।
तो जैसा आपने देखा कि ब्रिजेश पाठक जी कह रहे हैं कि हम तो इस बात पर रिसर्च करवा रहे हैं, फिर एक तरफ कह रहे हैं कि भारत जोड़ो यात्रा ने तो सरेंडर कर दिया है, तो फिर बयान जो है दोस्तों तालमेल नहीं बैठा पा रहे हैं, दोनों बयानों में मेल नहीं खाता एक बयान एक दूसरे से। तो सवाल ये है कि अयोध्या में एक तरफ जितने भी महंत हैं, संत हैं, वो इस बात, इस यात्रा का समर्थन कर रहे हैं और वो भी राम जन्मभूमि से जुड़े हुए लोग हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगी, देखिए किन किन लोगों ने समर्थन दिया है। सबसे बड़ी बात है, इतना विरोध हो गया अयोध्या का मुद्दा लेकर बीजेपी, जो कि विधानसभा चुनाव से लेकर अभी तक 2024 के चुनाव में भी जीत के ख्वाब बुन रही है, वही बीजेपी और बीजेपी का जो मत है दोस्तों भारत जोड़ो यात्रा को लेकर, या योगी आदित्यनाथ जी जो कि उसी अयोध्या से आप समझ सकते हैं कि लगातार वहां से मुद्दा उठाकर उन्होंने विधानसभा चुनाव में जीत हासिल की, वो योगी आदित्यनाथ जी इसका विरोध कर रहे हैं, जबकि वहां के संतों महंतों ने इसका समर्थन किया है। किस किस ने समर्थन किया है देखिए वो आपको बताना चाहेंगे। हनुमानगढ़ी मंदिर के महंत हैं और मंदिर के मुख्य पुजारी ज्ञानदास के उत्तराधिकारी संजय दास। ज्ञानदास ने बाकायदा आशीर्वाद दिया है। संजय दास ने यह बताया कि राहुल गांधी को ज्ञानदास ने आशीर्वाद दिया है, साथ ही भारत जोड़ो यात्रा के लिए शुभकामनाएं दी है। दरअसल हुआ ये कि हनुमानगढ़ी के जो महंत हैं उनको बाकायदा कांग्रेस की तरफ से न्योता भेजा गया कि आप भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होइए, लेकिन उनका ये कहना था कि भारत जोड़ो यात्रा में तो हम व्यस्तता के कारण शामिल नहीं हो पाएंगे, लेकिन भारत जोड़ो यात्रा को हम समर्थन पूरा करते हैं। साथ ही जो भी भारत जोड़ने का प्रयास कर रहा है उसके लिए उसकी सराहना होनी चाहिए, राहुल गांधी की सराहना होनी चाहिए जो वो ये प्रयास कर रहे हैं, इसीलिए उनको आशीर्वाद भी देखिए बाकायदा उन्होंने दिया है। तो हनुमानगढ़ी से उनका यहाँ समर्थन मिला। दूसरा, निर्मोही अखाड़े के प्रमुख रामदास ने भी दोस्तों निमंत्रण ना मिलने के बावजूद यात्रा का समर्थन किया। उन्होंने कहा कि हमें बेशक कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा का निमंत्रण नहीं मिला है, लेकिन बावजूद इसके हम उस हर एक यात्रा का समर्थन करेंगे जो राष्ट्र को एक करने का काम करता है, जो राष्ट्र को एक संस्कार के तौर पर एकता, एकता पूरे राष्ट्र में लाने की कोशिश करेगा, हम उसका यहाँ पर सम्मान करेंगे, हम उसका समर्थन करेंगे, ये निर्मोही अखाड़े ने कहा दोस्तों। अब चंपत राय जो कि राम तीर्थ स्थल भूमि ट्रस्टी हैं, जो जो महासचिव हैं दोस्तों ट्रस्ट के, राम जन्मभूमि ट्रस्ट के जो महासचिव हैं, उनका देखिए कहना है चंपत राय का कि आ, साफ तौर पर उन्होंने ये बात कही थी, ये बात उन्होंने स्वीकारी थी कि आ, जो भी एक नौजवान है वो पूरी यात्रा कर रहा है, पूरे देश का भ्रमण कर रहा है और हमें तो उनकी सराहना करनी चाहिए, राहुल गांधी की हमें सराहना करनी चाहिए। मैं खुद स्वयंसेवक संघ का कार्यकर्ता हूँ, ऐसा उन्होंने कहा कि मैं खुद आरएसएस से आता हूँ, लेकिन अभी तक आरएसएस ने भी इस यात्रा का इस यात्रा का विरोध नहीं किया या फिर इस यात्रा की आलोचना नहीं की, ऐसा चंपत राय ने कहा दोस्तों। और साफ तौर पर उन्होंने ये बात कही थी कि एक अगर एक अगर नौजवान पूरे देश का भ्रमण कर रहा है तो उसमें बुराई कुछ नहीं है, उस नौजवान को हमारी पूरी पूरी शुभकामनाएं हैं।
कि वो इसी तरीके से चलता रहे और इसी तरीके से भारत की जो यात्रा है वो करता रहे, ये उन्होंने साफ तौर पर देखिए कहा था। और देखिए उन्होंने ये कहा था कि एक युवा देश के लिए पैदल चल रहा है, राहुल गांधी बेहद ख़राब मौसम में लगातार चल रहे हैं, इसीलिए उनकी सराहना होनी चाहिए, ये चंपत राय ने कहा था। फिर राम जन्मभूमि के मुख्य पुजारी हैं आचार्य सत्येंद्र दास, उन्होंने शुभकामनाएं दी थी, बाकायदा वीडियो भी जारी किया था और राहुल गांधी के नाम उन्होंने चिट्ठी भी लिखी थी। तो फिर सवाल ये है दोस्तों कि अयोध्या जहां से हिंदुत्व का मुद्दा बीजेपी उठाती आ रही है, उसी अयोध्या में बनने वाले राम मंदिर के राम जन्मभूमि से जुड़े जितने भी संत महंत हैं वो राहुल गांधी और राहुल गांधी की इस यात्रा को समर्थन कर रहे हैं, इस यात्रा का। और बीजेपी के जितने लोग हैं जो कि हिंदुत्व के मुद्दे पर ही पार्टी चलती है, और वो बीजेपी दोस्तों लगातार इस वीडियो, इस यात्रा का विरोध कर रही है। सोचिए इस बात को। चंपत राय कह रहे हैं कि आरएसएस ने भी कभी इस यात्रा की आलोचना नहीं की। अभी कब से ये यात्रा शुरू है, लेकिन अभी तक आरएसएस ने भी इस यात्रा की आलोचना नहीं की। तो फिर योगी आदित्यनाथ जी जो ये कह रहे हैं कि ये भारत के, भारत को तोड़ने वाले लोग हैं, ये भारत के विभाजन करने वाले लोग हैं, इन लोगों ने ही आज़ादी के समय में आज़ाद होने से पहले भारत को विभाजित कर दिया है, ब्रिजेश पाठक का कहना है। इन लोगों की बातों में कितनी सच्चाई नजर आती है दोस्तों और कितनी नहीं, ये आप हमें ज़रूर बताइएगा। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।